पंजाब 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 एट नाइन लेके मेर्शितिव कौर ते सिक कंटे दे विच तौनु पंजाब दी हर खबर दसंग मौसम दाहाल विदसंग इत चंगे खबर दी गाल भी होवेगे बिल्कुल मैं है तो हडे नाल इंदर जीत को और ते इस नॉन स्टॉप बुलिटिन दिविच पंजाब दे हर कोने तो तो हडे ले यसी खबर लेके आई हैं ते शुरूआ ते स्वेले दी वड़ी खबर दे नाल दस दे हैं जो की 84 सेख नसल कुशी दे नाल जुडी हुई है दूजे सुब्याच होए मामलिया दीवी जाच हो सकती है पीटी आई दे हवाले तो ये जानकारी मिल रही है टाउनी सुचरासी नसल कुशी दे 186 केस खोल सकती है एसाइटी तो अंदासी के इंदर सरकार वलो ये एसाइटी बनाई गई सी बारा फरवरी 2015 नो एसाइटी बनाई गई सी ते पहला भी खबर आई सी के 75 केस खोले गे ते होण 186 केस खोलन डा फैसा लिया गया एसाइटी वलो पीटी आई ते हवाले तो एक खबर सामने आ दिये बिल्कुल ता 186 केस जो है ओ खोले जानगे एसाइटी वलो जादा जानकारी देलिए साड़ेना जी मीडिया पत्रकार पवन नारा फोन लाइन ते जो चुके ने पवन ता केड़े केस ने जिड़े खोले जानगे 186 केस दस्ते जारे ने आखरे केड़े 186 केस ने पवन अगर आप तक मेरी आवास पहुंच रही है तो जानना चाहूंगे कि आखर कौन से 186 केस है जो रिये उपन हो रहे हैं जी हम आपको बताना चाहेंगे कि केंद सरकार की ओर से स्पेशल इन्वेस्टिकेशन टीम बनाए गई है जिसने केसिस की जाच की जिनमें उत्रप्रदेश, हरियाना, मध्यप्रदेश, महराष्ट्र और दिल्ली के कुल मिलाकर 186 केस ऐसे पाए गए जिनमें वो सुबूत जिनको देखकर लगा कि इन केसिस को दोबारा री इन्वेस्टिगेट यानि पुनर जाच करने की जरुत है, आपको बता दें कि इंस्पेक्टर जेनरल रेंक के IPS ऑफिसर और जुडिशियल ऑफिसर को मिलाकर तीन मेंबर की S.I.T. डीर साल पहले बनाए गई थी, हाला कि उ 270 केस थे, जिनके री ओपन होने की मामले दर्ज थे, तो इन में से महज 186 केस हैं, वही क्यों चुने गए हैं, अन्डियो को क्यों छोड़ दिया गया है? आपको बता दे कि कुल मिलाकर 241 केसिस थे, जो दिल्ली पुलिस ने सुबूतों के अभाव में बंद कर दिये थे, और उनको री ओपन करने की डेकमेंडेशन दी गई थी, नानावती कमिशन ने सिर्फ चार की, यानि 241 में से नानावती कमिशन ने कहा था कि सिर्फ चार द जब यह मांग की गई कि सभी केसिज को री इंवेस्टिगेट किया जाए और इसी मांग के बाद एक SIT बनाए गई और जो प्राइम अफेसी जाच की गई उसमें 186 केसिज में ऐसे सुबूत सामने आए जिनको री इंवेस्टिगेट किया सकता है या कहें कि उन सुबूतों कि आधार पर कानूनी लडाई लड़ी जा सकती है और यही बज़े कि 186 केसिज को री उपन करने का फैसला किया गया है जी पवन बहुत बहुत शुक्री आपका इस तमाम जानकारी के लिए ता SIT जो है ओ बढ़ाई गई है तिन मेमरी SIT सी जो की होन केस री उपन करेगी ते 186 मामले ने जिनादी चोन कीती गई है आखर किस सदारते हो यह आते किस तरीके दे नाल होन अगए ए मामला वदेगा इस दिलही फिलहाल थोड़ा इंतजार करना पैगा तातों दासे केंदर सरकार वोलो SIT 2015 दे विच बनाई गई से तो कुछ दिन पहला खबर एवी आई से के 75 केसिस खोले चानगी जैसे सियासत वी गरबाई सी ते होने एक वारे 186 केसिस तो खोलन दी गाल कीती गई है आते एक वारे जो 1984 जो पीड़त ने होना ने एक वार फिर तो इंसाफ दी जो उमीद है एना केसिस से री उपन होना ना एक वार फिर तो चाकी है